नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की Modern History की अगली क्लास में। आज का हमारा टॉपिक है Anglo- मैसूर युद्ध। Anglo- मैसूर युद्ध ऐसा टॉपिक है जिससे आपको क्वेश्चन प्रत्येक परीक्षा में मिलेंगे। इससे पहले हम जो है दो वीडियो कर चुके हैं, हमारी तीसरी वीडियो है, ठीक है। देखो, यदि आपको इस क्लास के हैंड रिटन नोट्स जैसा कि आपको बोर्ड पर दिख रहे हैं ऐसे चाहिए तो हमारा टेलीग्राम चैनल है Aim With Attri के नाम से, उसे ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से आप जो है इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल की जो लिंक है वो यूट्यूब चैनल के बायो में दे रखी है, या फिर आप सर्च कर सकते हैं, ठीक है भाई। देखो, Anglo- मैसूर युद्ध, Anglo- मैसूर युद्ध इसके बारे में सबसे पहले देख लेते हैं, मैसूर राज्य के बारे में। देखो, मैसूर राज्य का जो मैसूर राज्य का जो उद्भव है वो तालीकोटा का युद्ध पंद्रह सौ पैंसठ के बाद हुआ था, ठीक है। तालीकोटा का युद्ध क्वेश्चन पूछा जाता है कि विजयनगर साम्राज्य का जो है विघटन किस युद्ध युद्ध में हुआ, किसमें हुआ? तालीकोटा युद्ध पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ था, ठीक है। इस पर अनेक राज्य जन्मे, उनमें से एक था वाडियार वंश, ठीक है। वाडियार वंश था उनमें से एक, जो कि मैसूर पर जो है राज्य करता था, ठीक है। इसका राजा था चिक्का कृष्णराज द्वितीय। चिक्का कृष्णराज द्वितीय जो है वाडियार वंश का जो इसका राजा था। इसी के दो मंत्री थे, एक था देवराज और एक था नंदराज। इन दोनों की जो है आपके वाडियार वंश में अच्छी पकड़ थी। तो यहीं पर हैदर अली जो है नंदराज की सेना में शामिल हो जाता है और अपनी धीरे धीरे ऐसी पकड़ बना लेता है कि 1760 में क्या है, मैसूर का शासक बन जाता है। 1760 तक मैसूर का ये शासक बन जाता है। अब हैदर अली के सामने जो है तीन इसके दुश्मन थे, ठीक है। कौन कौन थे? एक मराठा थे, एक निजाम थे और एक अंग्रेज थे। वहीं पर मराठा और जो निजाम थे वो अवसरवादी थे। जब इन्हें फायदा दिखता अंग्रेजों के साथ मिल जाते, और जब इन्हें फायदा दिखता ये मैसूर राज्य के साथ में मिल जाते। अगले युद्धों में भी अब ऐसा देखने के लिए आपको मिलेगा, ठीक है। देखो, अंग्रेजों और मैसूर राज्य के बीच कुल चार युद्ध हुए, ठीक है। चौथे में टीपू सुल्तान को मार दिया जाता है। देखेंगे कुल कितने थे। पहला Anglo- मैसूर युद्ध है वो सत्रह सौ सड़सठ से लेकर सत्रह सौ उनहत्तर तक चला, ठीक है। हैदर अली और मद्रास प्रेसिडेंसी के बीच था। हैदर अली और मद्रास प्रेसिडेंसी के बीच था। हैदर अली और उधर थे कौन? अंग्रेज, मराठा और निजाम। निजाम का शासक कहाँ पर था? हैदराबाद था। क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि निजामों ने कहाँ पर शासक किया था? निजामों ने कहाँ पर किया था? हैदराबाद पर किया था। अंग्रेज, मराठा और निजाम तीनों एक साथ थे और वहीं पर एक था हैदर अली जो कि मैसूर का शासक था। हैदर अली ने क्या काम करा? मद्रास पर कब्जा कर लिया। मद्रास पर कब्जा कर लिया और सत्रह सौ उनहत्तर में क्या किया? 1769 में एक संधि की अंग्रेजों के साथ में, मद्रास की संधि की। अंग्रेज जब हारने लगते थे तो क्या है, संधि कर लेते थे। क्या है, जल्दी ही संधि कर लेते थे, ठीक है। माफी मांगने में कोई कसर नहीं छोड़ते थे। अब आगे देखते हैं, अगला जो आता है दूसरा युद्ध, दूसरा Anglo- मैसूरी युद्ध है वो हुआ था सत्रह सौ अस्सी से लेकर सत्रह सौ चौरासी तक। अस्सी से लेकर सत्रह सौ चौरासी तक ये हुआ था। अंग्रेज और हैदर अली प्लस के मराठा प्लस निजाम। अब की बार अंग्रेज अकेले पड़ गए। अब की बार कौन था? हैदर अली, मराठा और निजाम। अब की बार हैदर अली के साथ थे, ठीक है। अच्छा, इसमें अंग्रेज़ी सेना का जो नेतृत्व कर रहे थे वो थे आयरकूट, जनरल आयरकूट थे, ठीक है। इसमें क्या है, हैदर अली हार गए, हैदर अली को हराया गया कहां पर? पोर्टोनोवा के युद्ध में। क्वेश्चन पूछा जाता है कि Anglo- मैसूर युद्ध में हैदर अली को कब हराया गया? पोर्टोनोवा के युद्ध में। और पोर्टोनोवा के युद्ध में घायल हो जाते हैं, ठीक है, और सत्रह सौ बयासी में इनकी मृत्यु हो जाती है। युद्ध कब तक चलता है? चौरासी तक चलता है। अब लास्ट के दो साल में क्या है, अपना उत्तराधिकारी किसे बना देते हैं? उत्तराधिकारी बना देते हैं टीपू सुल्तान। अब एक संधि होती है अंग्रेजों और टीपू सुल्तान के बीच में, मंगलौर की संधि देखना। पहली हुई थी मद्रास की संधि, दूसरी हुई थी मंगलौर की संधि, और जीते हुए क्षेत्र दोनों ने आपस में वापस कर दिए, जीते हुए क्षेत्र दोनों ने आपस में वापस कर दिए, ठीक है। किस किस के बीच हुई थी? क्वेश्चन पूछा जाता है, किस किस के बीच हुई थी भाई? टीपू सुल्तान और अंग्रेजों के बीच हुई थी मंगलौर की संधि, सेकंड Anglo- मैसूर युद्ध में, जो कि अस्सी से चौरासी तक चला था। अगला आ जाता है तीसरा Anglo- मैसूर युद्ध, जो कि सत्रह सौ नब्बे से बानवे तक चला। इस पर टीपू, इस युद्ध का जो कारण था वो था टीपू पर आरोप लगाए गए थे। कॉर्नवालिस ने आरोप लगाया था कि फ्रांसीसियों से मिलकर जो है षड्यंत्र रचा रहा है अंग्रेजों के साथ में, और वहीं जैकोबिन क्लब का सदस्य बना जा रहा है। एक जैकोबिन क्लब था जो कि क्रांति चल रही थी फ्रांस में, ठीक है, उसका एक मुहिम थी, उसका एक आंदोलन था। इसने बताया था कि जैकोबिन क्लब का वो सदस्य बन रहा है टीपू सुल्तान। अब सत्रह सौ बानवे में क्या हुआ, श्री रंगपट्टनम को, श्रीरंगपट्टनम इसकी राजधानी थी मैसूर राज्य की, ठीक है, उसको घेर लिया, उसको घेर लिया कॉर्नवालिस ने और संधि की। संधि क्या की कि आधा तो राज्य ले लिया, क्या ले लिया, आधा तो राज्य ले लिया और तीन करोड़ रुपए हर्जाना, और क्या ले लिया भाई, और ले लिया तीन करोड़ रुपए हर्जाना। अब इसमें क्या हुआ, ये तीन करोड़ रुपए हर्जाना नहीं दे सका, तो इसके क्या है, दोनों बेटों को ले गए कि तीन करोड़ रुपए दे जाना और अपने बेटों को ले जाना, ठीक है। तो भाई ये बड़ी ही सेल्फ रेस्पेक्ट की बात थी, ठीक है। तो ये क्या है, तीन करोड़ रुपए हर्जाना और आधा राज्य, तीन करोड़ रुपए के बदले इनके दो बेटों को ले ले जाते हैं, ठीक है, अंग्रेज। उसके बाद क्या हुआ, चौथा Anglo- मैसूर युद्ध होता है सत्रह सौ निन्यानवे से लेकर अठारह सौ पांच तक। इस समय अंग्रेज अधिकारी कौन था, वेलेजली था, ठीक है। इसने जो है प्रस्ताव रखा था टीपू सुल्तान के सामने कि सहायक संधि स्वीकार कर लो। सहायक संधि क्या होता था, सहायक संधि के तहत क्या होता था, उस राजा को अपनी सेना खत्म करके अंग्रेजी सेना, इसमें क्या था कि आपकी सुरक्षा के लिए हमारी एक सेना रहेगी, अंग्रेजों का ये कहना था, और उस सेना का जो वहन है आप करेंगे, उस वहन के लिए आपको एक क्षेत्र जो है वो हमें सौंपना होगा, जिससे कि हम उसकी राजस्व प्राप्ति से अपनी सेना का खर्च उठा सकें। भाई इसमें आपको इस पर रिस्क था, अंग्रेज जब चाहे जिस इशारे पे चाहे मरवा सकते थे राजा को, तो उसने क्या है मना कर दिया, मना कर दिया, अस्वीकार कर दिया। तो टीपू सुल्तान को श्रीरंगपट्टनम के द्वार पर लड़ता हुआ मारा गया था, ठीक है, मृत्यु हो गई श्रीरंगपट्टनम की। और इसका जो परिवार है वेल्लोर में कैद कर दिया, इसका जो परिवार है वेल्लोर में भाई कैद कर देते हैं, ठीक है। ये थी हमारी, ये थे हमारे चारों आंग्ल मैसूर युद्ध, ठीक है। क्वेश्चन में पूछा जाता है, पहली देखो क्या होता, पहली में, पहले में होता है मद्रास की संधि, दूसरे में होता है मंगलोर की संधि, तीसरे में होती है श्रीरंगपट्टनम की संधि, और चौथे में क्या है मार देते हैं इसे, ठीक है। चौथे में क्या है ये मार देते हैं इसे, और यहाँ पर मैसूर पर कब्जा कर लेता है, ठीक है भाई। ये था Anglo- मैसूर युद्ध, इससे क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है भाई। कैसी लगी वीडियो, छोटा सा टॉपिक है, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।